कि एक लड़की सटन कोल फिल्म में रहती थी वो एक लड़के को लाइक करती थी उनकी जो माता जी थी उन्होंने उसके ऊपर मुठी करन कराया था वशी करन भी कहते हैं थोड़ा सा डिफरेंट है जिनकी गल्फ्रेंड या उनकी वाइब उनको पीट के चले गई है आपको ब करचन जी का जो डिवोस हुआ हुआ है यह कितने सालों के बाद हुआ है क्योंकि उनके पिता जी ने कितनी पूजा पार्ट कराई है जब साड़े साथी चलती है आपको लोग भूल जाते हैं आपके खर्चे बढ़ जाएंगे कोर्ट केस इंकम टेक्स की प्रावलम सारी उस के बीच लाते रहते हैं तो इसी तरह आज हमारे बीच जो गेस्ट है वो स्पेशली यूके से ट्रावल करके हमारे लिए आए हैं पिछले तीस साल से इस लोगी प्रोफेशन में है और पीडी दर पीडी इनकी फैमिली में अस लौजर जाते रहे हैं जिन्होंने इंडिया क बड़ी बड़ी personalities को consult करा है इन्होंने देश के बाहर जाकर हमारे देश की science को वहाँ पे भी represent करा है आज हमारे साथ मौझूद है गुरू जी astrologer जी नमस्कार और आज बाते होंगी astrology की, palmistry की mantra की और आज सर कह रहे है कि इस shoot के बाद आपको पता चल जाएगा कि मेरे में और जो so called fraud astrologers है उनमें क्या फरक है ना सर? देखिए fraud तो कहना ठीक नहीं होगा क्योंकि हर इनसान अपनी knowledge के इसाब से ही काम करता है लेकिन experience की बात है कि किसको कितना experience है और कितना ज़्यादा बढ़ा के वो बता रहा है सबसे पहले आज ब्रहस्पति वार है तो हम ब्रहस्पति देव को नमशकार करेंगे मंत्रों द्वारा उनका मंत्र है देवा नाम चरिसी नाम च गुरुम कांचन सन निभान बुद्धी भूतम त्रेलो केसम तम नमामी ब्रहस्पति तो ब्रहस्पति देव को बहुत बहुत नमशकार है और जैसा आप कह रहे थे तीस साल तो हमें यूके में ही काम करते हुए हो गया है वैसे हमारे एक्स्पिरियन्स फोटी फाइव यर्स का है तो ये काम करते इतने साल हो गये हैं लगबग 75 कंट्री में हमारे क्लाइंट है लोगी 75% से 90,000 जो कि रेगुलर हमें कंसल्ट करते है तो ये वैं से शारे इंडियन यह या फिर अगडरेज भी है फोर्नर्स जो कर रहे हैं फॉलो जी इसमें घूरे भी हैं काले भी हैं इंडियन भी हैं पंजाबी लोग भी हैं, सिख लोग भी हैं, मुस्लिम लोग भी हैं, सेख भी हैं, यू नेम इट, मुस्ली प्यूपल आर देर. सर, यह बहुत नया है, हमने अपने पॉड़कर्स पर कभी ऐसे बात नहीं करी किस याश्ट लॉजर के पास कोई गोरा गया है, कोई फॉर्णर गया है, तो वो कैसी समस्या लेकर आते हैं, और फिर आप उनको अपने मंत्रों दुवारा कैसे रेमेडीज हैं, किस थरीके साब करते हो, देखिए चाहे वो गोरा हो या काला हो, प्राबलम लगबग लोगों की सिमिलर ही होती है, अगर कोई गोरा है तो ऐसा नहीं है कि उसकी प्राबलम अलग होगी, हाँ उसका नेचर थोड़ा डिफरेंट हो सकता है, मुझे याद है काफी इंगलिश लोग भी मेरे प और पुलिस में केस कर दिया है, और फिर पुलिस ने उनको कोई घर दे दिया और वो आपस में मिल नहीं पा रहे हैं, और सारे फोन ब्लॉक कर दिये हैं, तो वो लोग हमारे पास आते हैं, तो हम उनकी भी मंत्रों से हेल्प करते हैं, अगर आपकी रिलेशन्शिप में प्र कि आज है कि क्या मंत्र है सबसे पहला आपको देखना चाहिए कि मंगल देप कहां बैठेंगे और मंगल देप के मंद्र का जाप करना चाहिए उनका मंत्र है धर्नीगरभा संभूतम विद्युत कांती समाप्रभम कुमारम सक्तिम हस्तम तम अंगलम प्रणमाम मेहम या छोटा मंत्र है ओम क्राम क्रीम क्राम सहभूमाय नमहा या अंग अंगारकाय नमहा वेदिक भी मंत्र है जो कि 5-6 अजार साल पुरान है सर जैसे आपने कहा कि पहले देखना चाहिए मंगल देव कहां बैठे है तो आम आदमी तो क्या ही देखेगा वो तो वैसी लड़ाई जगड़े में परेश्ट तो हम लोग बैठे हैं ना कि वो हमारे पास आएंगे हम उनके मान लीजे कई लोगों के पास डेटों बर्त नहीं है या डेट है तो टाइम नहीं है तो उनके पाम से बता सकते हैं यह जो आपका पाम है इसके अंदर सारे ग्रह हैं यह जैसे बुद्ध देव हैं यह सूरी देव हैं सनी देव हैं जुपीटर हैं केतु हैं राहु हैं मंगल है तो मतलब सारे ग्रह इसमें हैं अगर आपका वीनस परबत जो लॉर्ड वीनस हैं उनका परबत दबा हुआ है तो एट्रेक्शन कम हो जाता है आपने देखा होगा काफी लोगों की उनकी उमर 35-40 साल हो गई है उनकी साधी नहीं उपर रहे हैं क्योंकि कोई उनकी तरफ आकरसित ही नहीं होता है तो उनके मंत्र का जाप कर रहना चाहिए और को मजबूत करने के लिए इसमें कलर करने से या परफ्यूम लगाने से फरक नहीं पड़ेगा ना लिखिन जो इसकी नेगेटिवीटी है वह कम हो जाएगी अगर वहीं आप उसको रोक नहीं सकते हैं लेकिन उसकी negativity को malific effect को up to 70% कम कर सकते हैं मंत्र है ही मकुंडा मिनाला भाम दैत्या नाम परमम गुरुम सर्बसास्त्रा प्रवक्तारं भार गविम प्रणमाम में हम तो जब मंत्र का जाप करते हैं तो चीजें चेंज होनी सुरू हो जाती हैं in your favor जैसे हम कह रहे हैं कि आपको 70% 75% फायदा होगा लेकिन आपको ऐसा लगेगा कि वह 100% है क्योंकि उसका effect इतना ज्यादा होता है मंत्रों का वो डेटी के साथ connect करता है सर इसमें उच्चारण भी matter करता है अगर जैसे कोई उचनीज हो जाए या माला नंबर ऑफ मंत्रा जाप तो करे बंदेने पर कुछ एक minor mistake हो रही है शब्द गलातिया मात्रा गलातिया लेकिए भगवान को आपकी सर्धा विश्वास से मतलब है जैसा रामायन में लिखा है बाल कांड में कि सर्धा विश्वासर उपिनम याभ्याम बिनान पश्यंती सिध्वा स्वांतस तमिस्वरम अगर थोड़ी बहुत गल्ती भी हो गई है लेकिन आप regular चीज को कर रहे हैं जब आपको पता लग जाता है कि गल्ती हो रही है तो किसी अच्छे समझदार आदमी से उसको rectify करा ले उसको ठीक कर ले तो बतलब किसी जोट्सी से किसी ग्यानी आदमी से किसी पंडी जी से किसी या हमारे से हम उसको वीडियो बनाकर भेजेंगे उससे उसका rectification हो जाएगा और ठीक हो जाएगा सर जैसे आपने बोला कि अगर किसी ने आपको ब्लॉक कर दिया चलो तो इस मंत्र का उचाल करेंगे चीजे सॉल्व हो जाएगी बड़ बहुत पुराने हैं और ब्लॉक करना कराना यह थोड़ा आजकल का चलन है तो यह चीज कैसे ही लागू होती कि आजकल बहुत देखने हैं तो यह प्राबलम भी पुरानी है पहले भी यह सब प्राबलम होती थी उसका थोड़ा नेचर डिफरेंट होता था आजकल जब से यह सोशल मीडिया वगरा चल गया है तो लोग फेस्बुक के थुरू बात करते हैं कोई इंस्ताग्राम के थुरू बात करता है कोई हमारे पास आते हैं तो उनका फुल जाता है क्योंकि बाट को देखके पता लग जाता है कुछ से पता लग जाता है भी कि ठीक समझ गए हम पर हम ये कह रहे हैं कि वो जो मंत्र है जो साइन्स है वो तो बहुत सालों पुरानी है और ये डेटिंग कल्चर बात ना करना या किसी का किसी को किसी को अवाइड करना या रिलेशन्शिप से चले जाना फिर वापस लाना ये तो आज की प्रॉबलम है तो मंत्रों में मलब हमारी साइन्स ऐसी बनाई कैसे गई ये मंत्र क्या काम करते हैं जो बंदा जो दूर जा रहा है रिश्टा जो तूट रहा है वो वापस आ जाता है मंत्र जो है क्या करता है वो आपके root cause को ठीक करता है जो जिस कारण से problem आई है उस चीज को ठीक करता है अब आप क्या सोचते हैं कि आज हवाईजाज है तो पहले time में हवाईजाज नहीं होते थे हमारे जो receive हुनी है उन्होंने खुद हवाईजाज बनाए राबंदे की नहीं है यह नए फॉर्म में आ रही है लेकिन वह चीजे सेम हैं उनमें एक एक भी चीज का फरक नहीं है बलकि जो आज चीजें आप देख रहे हैं इससे काफी ज्यादा चीजे पहले अच्छी थी महाभारत में यूद होता था और संजय जी सारा कुछ बता देते थे कैसे यूट्यूग ने कैमरे कारला का सिस्टम तो था नहीं है तो सूर्व है भी साइल गाला ऐसी क्या है जो रिष्टे तुडवाते यह एक बंदे को चीट करने पर मजबूर करते हैं ये भी प्लैनेट सी करवाते हैं आपने जो क्वेशन पूचा है ना ये सबसे इंपोटेंट है जो चीत वाला है जो साधी का घर सात्मा घर है अगर उसमें शुक्र दे बैठें और अगर उनके साथ राहू बैठ जाते हैं तो उस इनसान के चाहे वो लोगों कोई साथ रेलेशन शीफ बनेंगे इंटीमेट रेलेशन शीफ होंगे वह कभी भी एक इनसान के साथ खुश नहीं रहेगा क्योंकि राहू उसको भ्रहमित कर देता है उसकी में infrastructure इंट कंपनी symbols में डालता है वो कहता है कि तो यहां खुश नहीं है तु और लोगों सब कुछ , दुनिया में पलैनेट के भिगर आप पानी भी उठा के नहीं पी सकते हैं। कि वह आपको लेकिन कर्म कर सकते हैं। कि या जा सकता है। लेकिन 10-15 । बागी सबनेट का भी है। लेकिन से सब्सक्क्राइब घख Sesame पाणी, प्लैनेट नहीं स्कुछता है। लेकिन मैं चारू तो मैं तो पी लूँगा ना वो उठा तो आप लेंगे लेकिन उसमें टाइम बहुत लगेगा अब देखिए हमारे लिए पानी कितनी देर से आया है लेकिन हमने कहां उठा के पिया है क्योंकि वो उस चीज को अलाव नहीं कर रहे हैं इनका ग्रहों का इतना ज्यादा सिस्टम है यह आपको अगर उसका मन हो जाए तो आपको एक रूम में बंद कर देगा बेसक आप फैमि कि यार इसे कौन से प्लैट एंट जो तुम्हें फोर्स करते हैं चीट करने के लिए पिर मल्टिबल पार्टनर्स रखने के लिए नहीं कि यार तुम्हारी संगत यह तुम्हारा इंफ्ल्यूएंस बहुत डिपैंड करता कि तुम कैसे हो गया कैसे बनोगे तो इसमें भी इ और रिलेशन बनाओ और उसके अंदर ऐसा डालता है कि वह किजी को फोन करेगा तो उसका लब अफियर वहीं हो जाएगा और उसको तुरंत उदर दूसी तरब से ओके हो जाएगा और वह घूमने निकल जाएगा जब यह देखना पड़ेगा कि कौन से द्रिष्टी है और कहां बैठा हुआ है जो साथ माहरे अभर है वह बिवाक का घर लेकिन वहीं लब अफियर का भी घर है वहीं इनकी साधी नरद पहर थे उनकी साधी च्ख लाप से और तक नहीं चले गी उन्होंने का हमने तो सारा इंत्याम कर लिया बैंकोफ लोग हो गया है जेवर खरीद ली हैं कपड़े खरीद ली हैं सारा भूक के आप क्या करें मैंने का देखिए आपको यह पहले पूछना चाहिए था वो लोग हनी मून में गए हनी मून से जब वापिस आये तो लड़का अपने घर चला गया लड़की अपने घर चलेगी तो बहुत ग्रहों म आप हजार बार उसको चेक करते हैं आप एक कुट्टे का बच्चा खरीते हैं उसकी ब्रीड चेक करते हैं उसके माबाब कौन है फलाना कौन है और आप साधी कर रहे हैं आपको चेकी नहीं करते हैं यह तो आपकी गलती है ना पर सर कुछ शादिया तो ऐसी भी हैं कि बिना चेक करें लव मैरेज हुई और वो सक्सेस्फुली चल रही है आज की डेट में भी वो फिर देखिए वो ग्रहों का चक्कर होता है जब ग्रह आपस में मैच कर रहा है तो आप बेसक बिना कुछ चेक करें कर लें लेकिन ठीक रहेगा अभी देखिए अभी से एक बच्चन जी का जो डिवोस हुआ हुआ है यह कितने सालों के बाद हुआ है क्योंकि उनके पिता जी ने कितनी पूजा पाट कराई है उससे 15 16 17 साल चल गया है तो रेमेडी से फाइदा तो हुआ ही है ना वह तो लेकिन रूमर ही है ना हुआ थोड़ी अभी उनका डाइवोस वह आप रि बिल्कुल कोशिस कर सकते हैं बचाने की लेकिन उसके लिए उनको कॉंटेक्ट करना पड़ेगा उनके लिए उनकी सही डीटेल देनी पड़ेगी पर सर ऐसा कैसे हो सकते हैं कि जैसे मैं एक रिलेशनशिप में हूँ मैं रहना चाहता हूँ और मेरा पार्टनर नहीं रहना कर रहा हूँ लेकिन जैसे वो दो जो मेरा पार्टनर का नहीं रहना चाह रहा तो उसके उसकि एनर्जी कैसे चेंजства होने लग जाती है क्योंकि मंत्रों मैं बोल रहा हूना उस पर कैसे इसरा रहा है देखिए मंत्र जो है ना वह हजारो मेल ट्रेबल करते हैं, माल लेजिए कोई ऐस्ट्रेलिया में बैठा है, और हमारे कोई यूके में उसने फोन किया और हम उपाए करेंगे, तो वो ऐस्ट्रेलिया तक मंत्र ट्रेबल करता है, हजारो किलो मीटर ट्रेबल करता है, और उसकी चीजों को रेक्टिफाई कर के positivity में create कर देता है जो negativity है वो पॉजिटीव हो जाएगी तो चाहे husband मंत्र का जाब कर रहा है या wife कर रही है या girlfriend कर रही है या boyfriend कर रहा है वो चीजें जब positive होगी तो वो जो boyfriend या husband हो भी ठीक हो जाएगा फिर उसका mind change हो जाएगा mind change होने में कितना टाइम लगता है आप देखिए दिन में 10 बार mind change होता है यह करें ना करें फिर कहता है ठीक है कर लेते हैं इसको इसको जादा patience नहीं है और आज की डेट में तो हर आदमी पैसे के पीछे भाग रहा है कि भी पैसा आ जाए चाहे कुछ कुछ भी करना पड़े चाहे उल्टा काम हो चाहे सीधा काम हो पैसा आजाए बस आज बहुत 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 करें इंडियन लोग करते हैं अपके पास सब्सक्राइब करें ना वह सिर्ट यरविया तो उनकी उस्काराम तीन भीवियां थी तो वह लड़की को प्यार करते थे जो उनके दोस्त की लड़की नदी। नदे उनकी लड़की थी। है TER भी खुम्सदुरा थी। उसके साथ उनको प्यार हो गया था तो वह बिलकुल जैसे कोई बंदा मैंटल हो जाता है प्यार मैं इस तरह थे, दस बार बीस बार फोन करते दे रोज, फिर मैंने उनकी हैल्प की थी तो बाद में उनकी उनके साथ साधी हो गई थी, जबकि वो लड़की उस टाइम साधी सुदा थी, लेकिन वहां उसकी बंती नहीं थी, तो बाद में उनके साथ तो सेक्साप के साधी होगी थी तो सर आपने उनको भी मंत्र जाप करने लिए बोला ऐसा कुछ रेमेडियू है जी आप बिलीव करेंगे हमारे पास मुसलिम आते हैं पंजाबी आते हैं काले आते हैं यह सब भी हनुमान चलीसा सुंदर कार्ड मंत्र सब कुछ करते हैं उनकी वहाँ पे डाइवर्स हुए नहीं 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 वह जहां थी साधी सुदा वहाँ खुश नहीं थी तो बार बार अपने घर आ जाती थी तो यह जिनके दोस्त की लड़की थी तो फिर उनों की साधी हुई उनके साथ हमारे उपाए करने के बाद छे मेने बाद हुई है तो सर अगर किसी का जैसे घर एक तरीके से टूटाई किसी का तो तो आप पे नहीं आता बैड इफेक्ट की आपने ऐसी रेमेडी दी वह लड़की खुश नहीं थी उन्होंने जब साधी करनी थी तो लड़की से भी मेरी बात कराई उन्होंने काफी रहती थी की मेरा हसमेंड मुझे ऐसे करता है करता है मरता है पीट आए और आतो तो कानोन भी बात उस लड़की से शाधी करना चाहता है जी वो भी उस टेम साधी की तो बात नहीं थी, वहाँ से छोड़ने की बात थी उनकी, और उदर वो दूसरा जो उनका सेक था, जो उनका फादर का फ्रेंड था, वो साधी करना चाहता था, तो उनसे भी मेरी बात हो रही थी, तो आपने समझाएं नहीं कि अभी रहने दे? मैंने उनको कहा कि आप पता है, इन सब चीज़ों को कोई समझाने से नहीं मानता है, आप जितना मर्जी समझा लेजिए, वो नहीं मानते हैं, तो अभी भी वो उनके साथ ही हैं, ठीक है, खुश है हो, वे एक दपा मुझे बर्मिंगम में मिलने भी आई थी उनकी वाइफ, चौथी वाली जी, चौथी वाली आई थी, जब मेरा सोहो रोड के पास मर्ड़क रोड में आफिस था, तो वहाँ आई थी, सर थोड़ा गोरों के बारे में बात करते हैं, उनका कल्चर थोड़ा अलाग है, उनके रिलेशनशिप ज़्यादा टिकते नहीं हैं, और शादिय मुस्लिम इन में ज़्यादा फर्क नहीं रहा है, इनका थिंकिंग का नेचर लगबग सेम हो गया है, पहले ऐसा होता था, अब आप बिलीब करेंगे, हमारे इंडियन पंजाबियों में से काफी लोगों ने गोरों के साथ साथी किये, और बड़े खुश है, जी, वो उनके साथ बहुत ज़्यादा खुश है और इमानदार है, वो बाहर किसी को देखते भी नहीं है, तो गोरों के बारे ऐसा बात करना ज़्यादा, हाँ उनको थोड़ा ब्लेक मैजिक की प्रावलम रहती है, गोरों को, उन्हें कैसी प्रावलम होती है, जैसे वो घर में सोया हुआ है, तो चीज हिलती है, या उसको ऐसे लगता है कि कोई वहां साया सा है, और जब वो उठता है, तो थोड़ा इदर उदर हो जाता है, या उसकी कोई टांग वगएरे में कुछ करता है, इस तरह की प्रावलम ज़्यादा रहती है, क्योंकि ये लोग इतना प्रेयर जहां रहते हैं, बर्मिंगम रोट पर हमारे बगल में चर्च है, सिरफ संडे को वहां गिंती के लोग आते हैं, बाकी दिन चर्च बंद रहते हैं, सिरफ संडे को खुलता है, अनली अन संडे, हमारे जो मंदिर है सातों दिन खुलते हैं, सुबह साम, वहां खाना भी मिलता है सब कुछ मिलता है और आपको चर्च वगएरा में आपको मैं तो देखता हूं बड़ी-बड़ी गाड़ियां जो वहां अल्कोहल वगएरा सर्व करने के लिए आती हैं या बीयर के टेंकर लेकर आती हैं वहां रखने के लिए बाकी तो कुछ ऐसा हम देखा नहीं है पर इन कि मा कमजोर है इसलिए चीज़ें दिखती है लेकिन ऐसा नहीं है बलैक मैजिक तो होता है बलैक मैजिक करता कौन है यह पूछिए राहू कर दे राहू जब आपकी खराब ग्रह में बैठा होगा या किसी ग्रह के साथ बैठ जाएगा तो वह बलैक मैजी क्रियेट करता है कि फिर आप आपका सारा कुछ बंद कर देता है कि सारा बिजनेस चौपट कर देता है कुछ काम बन्य नहीं देता आप चाहे जितनी मर्जी कोशिच करने काम नहीं होगा उसको राहुदेव के मंतर से ही ठीक किया जा सकता है सर ऐसा नहीं होता कि ब्लैक माजिक कोई परसंग किसी तांतरिक से करवाता है किसी और के उपर मेजर लिए तो यह वहां पर भी और गोरों के साथ और यह क्या बात कर रहे हैं इतना ज़्यादा है यह सब चीजे में ब्लैक मेजी का कारण है जैलेसी कि इसके पास यह रेंज र तो सर वहां भी तांतरीक है ऐसे बिलकुल है तो सर आपके पास कोई ऐसा केस आया हो बताओ कि क्या क्या हुआ तो आपके केस के बारे में बताता हूं जो की एक लड़की सटन कॉल्ड फिल्म में रहती दी वो एक लड़के को लाइक करती थी वो डिवोसी थी उसकी बच्च भी थे वो जो लड़का यंग था तो उनकी जो माता जी थी उन्हों ने उसके ऊपर एक special मुठी करन कराया था मुठी करन मतलब कि उसको control करना मुठी में करना वशी करन थोड़ा सा मुठी करन कि उसको अपने मुठी में रखना कि जो माता जी कहेंगी बच्चा वही करें तो वह लड़की हमारे पास आई तो हमने सारा देखा मैंने उसको वह कहती कि वह तो लड़का आना ही बंद हो गया पहले यहीं से घूम कि दो मिल जाता था मैंने कहा कि देखिए यह यह चीज है और इसकी माता जी की इतनी हाइट है और फुलाना है और मुझे लगता है उनकी तरफ से प्रॉब्लम आ रही है आपको कैसे दिखा यह वो तो पी तजुर्बा हो जाता है ना जो एक ही काम कर रहा है इतने सालों से जैसे यह तो तंत्र विद्या का पार्ट नहीं है यह अगेटिविटी की तरफ राक्शसी प्रविट्टी वाले लोग करते हैं इस अप taking चा करने के लिए आया कि वह लड़का आपके आप आसपास घर के चक्कर लगा रहा है प्रकार को यह भ पी छोड़ गया तो उसने देखा तो वहां समान भी पड़ा हुआ था तो देखिए अगर आपको तजर्बा है आप राइट बे में स्पिरिच्वल लिलिंग कर रहे हैं काम तो आपका बने गई बने ये आपको आपकी सिक्सेंस के थूपता चलता है देखिए कोई इंसान पत हमारे पास बड़े-बड़े लोग क्रोड़पती हरव्पती लोंग आते हैं बिना हमारे से राय काम नहीं करते था मिल्ना सुरू किया था तब इतने शुक्सफफॉल नहीं थे लेकिन आज बहुत सुक्सफफॉल है पूजा पाट करते हैं मंतरों का जाप करते हैं और बिना नच्छतर देखे घर से बाहर ने निकलते हैं, कौन से टाइम में राहु काल है, कौन से टाइम में क्या है, सब चेक करते हैं, तो एक दफ़ा आपको किसी चीज से फायदा होगा, तो आप तो मानेंगे उसको, तो राहु देखे मंत्र का जाप करना बड़े जरूरी है, क्योंके राहु को अगर आप कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं, चाहे आप सोशल मेडिया में हैं, जैसे आप लोग हैं, चाहे आप तीवी लाइन में हैं, क्रियेटर हैं, आप सक्सेसफूल नहीं हो सकते. कि यह मंत्र है कई मंत्र है सबसे बढ़िया मंत्र है सिरो रूपाय बिदमः अम्रिते साय धीमहि तन्हों राहू परचोदयार और भी मंत्र है अर्धकायम महावीरियम चंद्रादित्यावि मर्धनम सिम्हिकागर्भसंभूतं तम्राहुं प्रणबाम्मेहं ये मंतर कोई भी बोल सकता है या फिर स्पैसिफिकली परसर अगर जैसे राहु किसी का खराब जगा पे है और वो ये मंतर जाब करे और राहु और स्ट्राउंग होके और चीज़े खराब कर दे फिर ये पता है क्या है आज का लोग इस तरह की बाते करते हैं ना क्योंकि उन लोगों को नौलेज नहीं है क्या है यू मस्ट नों हाव टू एक्टिवेट राहु देव इन यूर फेवर लेकिन आपको ज़्यादा देर तक एक्टिवेट नहीं रखना चाहिए क्योंकि राहु फिर उपर चे उठाके नीचे भी फेक देता है उसके बाद अपनी प्रेयर को थोड़ा सा चेंज कर ले जैसे सनी देव जो देते हैं वो तो आपके पास पर्मनेंट चीज़ें रहती है जो राहु देव देते हैं उसको आपको तरीके से हैंडल करना पड़ लेकिन वो आपको दस बीस दिनों में पचास आठ लाग एक क्रोण प्या दे सकता है सनी देव आपको देंगे दस बारह साल में आज कर लोगों में पेशन्स कहा है वो तो जाते हैं तुरंत पैसा आजए तो राहु देव को इसलिए राजा माना गया है तो राहु बहुत ताकदवर है राहु के पास इतनी पावर है कि अगर वो खड़ा हो जाएगा तो वहां कोई दूसरा गरें आएगा ने भाग जाएगा इदर दर निकल जाएगा सर वो कहानी अधूरी रह गए जो केसा आपने उनका ब्लैक माजिक कैसे रिजॉल्व कर रहा है फिर उनके पर हो रहा था ने फिर उनका रेमेडीज किया फिर वो ठीक हो गया किस तरीके की रेमेडीज थी देखिए उसमें एक तो उनका मंगल का जाप किया था और राहु द मंत्र भी है जैसे मंगल देव का है ओम क्राम क्रीम क्राम सह भोमाय नमहा या राहु देव का असान मंत्र है ओम ब्रांग ब्रींग ब्रांग सह राहवे नमहा तो असान मंत्र कर दे यह तो उनके लिए फिर भी मुश्किली है महला हम जैसे लोग के लिए तो बोल सकते हैं ज जिसको जरुवत है वो सीख जाता है, वो एक दो दिन ट्राइग करेगा, तो वो सीख जाएगा, ये कोई इतना ज्यादा मुश्किल का काम नहीं है, हाँ सुरू सुरू में लगता है कि काफी भारी है, तो कोई आया नहीं आपके वास की मेरे से नहीं हो पारा, मैं नहीं बोल सांवा, मैं लगता है कि अगर शेजसरी धर्म के हैं है तो वो इन पे लागु नहीं होंगा, काम नहीं करेंगा इसा होता है, जिए नहीं देखिये, आप डॉक्टर के पास या वो आपको दुवाई देते हैं, उसका रिलीज़न से कोई मतलब नहीं है, कि आप मुस्लिम हैं तो उसको कोई और रेमेटीज लेने चाहिए। कोई बहुत जिद्दी है लेकिन जो प्रॉबलम में फसा होता है उसके पास यतनी नहीं होती है कि और लड़ सके तो वो करेगा ही करेगा और उसको फायदा भी डेफिनेटी होगा। सर, भाहर तो बहुत क्से होते कि किसी गोप सुप्र रिड एक अिडिया को देखिरा आ कोई वा है। बहुत होता है अभी एक केस मेरे पास आया है जर्मनी का। जर्मनी में एक लड़का काम करता ह। वहां काम करता है इसको इसप्रीट वर हमें देखती है। तो उसका मैंने इलाज किया था अब वो ठीक है इलाज में सर आप मंतर जापी देते हैं मंतर जाप करते हैं उसको उसके लिए प्रेयर करते थे उसको लाइब दिखाते थे आज काल तो सारी facilities हो गई है ना तो सरा स्पिर्ट उसको परैशान कर रही थी और उसको जैसे जब वह सोता था न उसको सोने नहीं देती धी उसकी बेड़ बहुत तेशते जहलती दी तो वह सो नहीं पाता था और सुबहे हो जाती दी तो उसके वह बिल्कुल पगला गया था फिर जब उसका इलाज किया फिर उसको सांटी होना शुरू हो गया था फिर वो चार पांच घंटे पहले निँद आतीदी पिर आप तो साथ-ाथ घंटे सोता है तो उस जगा का वो था कि कुछ जगा वो हॉंटेड थी या फिर उस बंदे के ग्रह कुछ उसके ग्रहों की वज़से ही होता है कुछ तो जगह भी होती है जैसा यूके में बहुत जगह हैं ऐसी तो वहां कोई रहता है निये सब वहां से मकान वरत छोड़कर भाग गए बड़े-बड़े मकान हैं जहां 40 40 50 पजास रोम है वह पूरी होंडर जगह हैं जी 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 व उसे गवराठ हो जाती है लोगों को तो वहां को रहता ही नहीं है कई घरों में मैंने देखा है कि आग वगरा भी लग जाती है जो वहां का बच्चा होता है वो खुदी माची से आग लगा देगा देखिए दुनिया में देवता लोग भी हैं राक्षस लोग भी हैं कि आप किसी चीज को खतम नहीं किया गया भगवान ने सब को बरावर का दर्जा दिया हुआ है जब अम्रित भी मिला है तो अम्रित सब के लिए था लेकिन देवता लोग उनको देते नहीं थे राक्षासों को तभी तो राहू ने देवता बनके पी लिया अगर आप इसको और इतना ताकतवर कि अम्रित लेकर भाग गया और उसको कोई पकड़ नहीं पा रहा था तो अगर आप उसका हक नहीं दोगे निकाल तो दोनों सब मिलकर रहे हैं ना सब को देना चाहिए सर जैसे किसी आयसा भी सुना हमने किसी पर पोजेशन हो गया कोई स्प्रिट कीसी पर हावी हो गई तो वो किया प्लैनेट के इवाज़ए से होता है या वो ऐसी के साथ ही बायूशत ने इसको करेंगे कई दफ़ा जिन वगरा का भी चक्कर होता है जो कि आपके साथ फीजिकल रिलेशन भी बनाता है लेडी जों के साथ जी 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 ऐसा भी हमने काफी केस देखें ये इंडिया के बाहर भी हो रहा है इंडिया के बाहर हो रहा है भई देखिए spiritual healing जो है मंत्रों के हिसाब से होता है उसका देखना पड़ता है हां देखे कि अभी कौन सा ग्रेय चल रहा है उसका कितना effect है कितने हद तक तंग कर रहा है इसको उस हिसाब से उसका remedy जो हता है वो आप करते है क्योंकि वो तो कर नहीं सकते है देखिए patient जब तक आप के साथ corporate नहीं करेगा तो आप इलाज कैसे करेंगे क्योंकि फाइदा तो उनको होना है जैसे वो तो बिल्कुल ही possessed है कोई अगर possessed होता है लेकिन उसका timing होता है वो दिन भर possessed नहीं होता है वो रात के time में ज्यादा possessed होता है जी सर रात में ऐसा क्या होता है कौन सी planetary movement ऐसी होत आप तो इतने लोगों के interview करते हैं कि जो राहु देव की पूजा है वो sunset के बात करनी चाहिए सुना है आपने आपको किसी ने नहीं बताया होगा क्योंकि जो राहु अपने आपको रात का सूर्य मानता है अगर आप दिन में उनकी पूजा करते हैं तो उसको ये लगता है क आप सूर्य भगवान की पूजा कर रहे हैं क्योंकि वो चंद्रमा और सूर्य का तो पक्का दुस्मन है जैसा मंत्र में लिखा है चंद्रा दित्या बिमर्धनम सिम्हिका अगर्भसंभूतम तम्राहुं प्रणमाम में हम तो रात को पूजा होती है राहु आपको गैंबिल जी से या पंडी जी से राय लेकर करते हैं आप देखिए कि मैं अभी देख रहा था टीवी में प्रियंका जी ने आज नॉमिनेशन किया है आज नच्छत रच्छा है तो इसका मतलब वो भी पंडितों को मानते हैं बीना इसके कुछ नहीं होता है दुनिया में सरी बात है स इनसान का मैं देख लेता हूं मैं उस रिसाबसे बतासकते हैं मैं हमाराली आप जैसे कुछ जैनरल अगर बता सकते हो कि जिन लोगों के हाथ में ये डू画 जो बे्सिक समस्दय आउन कम से कम महीने दो महीने का अच्छा अंदाजा लगा सकते हैं अंदाजे की बात कर लेते हैं कि हाथ सर जैसे कुछ कॉमन मित है कि ऐसे आधा चांद बनता तो लव मैरी जोती है बीवी सुन्दर मिलती है ऐसी चीज़े इसा कुछ है ये देखिए ये हाथ है ना भाग रेखा की बात करते हैं सबसे पहले देखिए भाग रेखा चाहे कहीं से भी चले यहां से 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 चले यह जो सनी देव की अंगली है इसके नीचे पहुंचनी और आपकी यह लाइन से यह यहां जाके यहां पहुंचेगी तब इसका मतलब है कि वह बाग रेखा सही है यहां जाके जितनी दिक इस की सच Además इंकम जादा होगी कहीं कि आपने देखा वागा दस है तो उनकी दस सोर्स ऑफ इंकम है यह वाला जो परबत है यह सूरी भगवान का परबत है अगर यहां फिश बन जाए तो इसका मतलब है को आकस्मिक धनला मिलेगा और उसको गवर्मेंट में बहुत बढ़िया पोश्ट म आकस्मिक धनलाब देता है यह बुद्ध परबत है अगर इसमें पैरलल लाइन हो यहां जाली बनी हो तो उसके अलग-अलग इफेक्ट है पैरलल लाइन है कि इसका मतलब आप प्रोफेशनल होंगे बुद्धी जी भी होंगे कंसल्टेंट होंगे है अभी नया सुनाता कि हाथ पह अगर डमरु हो डमरु का साइन बनाओ यहां पर अपने आप तो उसका ग्या मतलब है देखिए डमरू का मतलब है spirituals के साथ, डमरू बना हो, कोई आपका जहंडा बना हो, ओम बना हो, कोई कलश बना हो, कलश का मतलब finance से है, पैसा, कि उसके अंदर पैसा भरा हुआ है, तो अगर मंदिर बना हुआ है, तृशूल बना है, मान लिजे किसी का इहां तृशूल बना ह यहां जाके ट्रिडंट बन गया है तो वह राज्योग होता है उसकी राजाओं वाली लाइफ रहेगी विल लीव रॉयल लाइफ तो यहां लग लग है अगर आपकी मून से फेट लाइन चल रही है और यहां पहुंच रही है तो जिसकी फेट लाइन है उसमें जो फीमेल होत हाँ का लेकिन जो हस्बेंड हना उनकी तरक्की बहुत होती है साधी के बाध उनकी तरक्की बहुत हो जाती है सेल्फ मेड होता है यह मून से फिट लैन वाला सेल्फ मेड पाम है उसकी किसी की हेल्प की जरूत नहीं है उसके अगर यहां पे कुछ इतनी लाइन्स होती है तो इतने बच्चे होंगे यह सुनते आए कि यह मित है कि आप जो क्वेश्चन पूछते हैं वो जो जगह है इसमें लाइने बनती है यह जो साधी वाली लाइने इसको ऐसे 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 लाइने बनती है अगर वो मोटी लाइन है तो वो लड़के की होती है पतली लाइन लड़की की होती है अच्छा अगर सनी देव आपकी हरोस्कोप में पांच में घर में बैठें इसका म कर सकता है सनी देव का अगर आप मंत्र करेंगे लेकिन आपको पहले अपने कर्मों को ठीक करना चाहिए इमांदार बनना चाहिए और आपको सुबह जल्दी उठना चाहिए भगवान का नाम हनुमान चलीसा या बजरंग बान ये करना चाहिए और किसी मजदूर को किसी का पै मेले लोग काम करते हैं उनके पैसे डिले करके देते हैं इंसान को टाइम से पैसा दे देना चाहिए मंत्र है नीलान जना समाभासम रभी पुत्रम यमागरजम छाया मार्तंड संभूतम तम नमामी सनश्यरम ओम प्राम प्रीम प्राम सह सनश्यरायनमा सनश्यर का मतलब क्या मतलब बहुत धीरे धीरे चलने वालों जिसकी हरस्कोप में बैठ जाते हैं वहां से हिलने का नाम नहीं लेते जब तक उसके जो बैठ कर्मा किये हैं उसका इलाज नहीं कर देते जाते नहीं हैं अभी मैं मनोज बाचपई जी का कहीं इंटर्व्यू देख रहा था उनके उप और आपको एक आदमी फोन नहीं करेगा वैसे अगर आपको 200 फोन आते हैं तो किसी एक आदमी का फोन नहीं आएगा आगिक आपके पस से क्योंकि वो इतने जल्दी मानते नहीं है you have to be continue doing the remedies and if you do it yourself it's better for you लेकिन कर्मों को पहले ठीक करें जैसे माल लीजे कोई आपके हैं सफाई करते हैं तो उनको जैसे सनी वार वाले दिन कोई कोल रिंग पिला दी कोई समोसे खिला दिये उनकी respect की उनको अपने साथ बिठा लिया तो उससे अच्छा होता है देखिए इनसान तो सब बराबर है कोई बड़ा चोटा नहीं है आज जो बड़ा है कल को चोटा हो जाएगा सर ऐसे आपके आप से जादा क्या वाक करती है ऐसे आप पाम प्रेसाइज होती है ऐसे लौजी तो पूरा आपका देखो एक मिनट में इंडिया में हजारों बच्छे पैदा होते हैं वो सारे के सबका भाग तो सेम नहीं होगा जो पाम है ये स्पेसिफाइज आ आपके लिए है इसको देख के आपको सब पता लग जाएगा कौन सा गरए कहा है कही लोग बूचते हैं कि जी पाम की रेखाए चेंज होती है दुनिया में कोई भी ऐसी चीज नहीं है जो चेंज नहीं होती है horoscope भी चेंज होता है अंतरदसा महादसा प्रतंतरदसा सब कुछ हमी चेंज होता है परसर किसी यह से हाथ वाथ कटे हुए हूँ तो फिर कैसे वाक करेंगी देखिए अगर हाथ कटा भी वह आए लेकिन उसका भागे तो है ना फिर उसका फेस रीड करेंगे तो फेस किसी जोटसी के पास या गुरू जी के पास तो वो आपको फेस देखके बता सकता है कि आप किस प्राउबलम से गुजर रहे हैं अच्छा आप बता जेते हो फेस देखके यह तो कामी है इतने साल हो गए 25 साल में तो कोई भी बता देगा पिर आप regular है लोग appointment लेकर आते हैं personal म मिलते हैं एक चीज मैंने बड़ी अजीब देखी है इंडिया के अंदर कि अगर आप किसी जोटसी को फोन करते हैं तो पहले उनकी टीम बात करती है हमें कोई करता है मुझसे डारेक्ट बात करते हैं सर हाइब भी बनानी होती है ना कि पहले असिस्टेंट हाइब भी इतनी मत टाइम बेस्ट होता है कोई इंसान परेसान है आप उसको और परेसान कर रहे हैं आप कहरें पचास जार फीस है अगर आप तीन दिन में दिखाएं एक लाग दीजिए तीन दिन में बता देंगे हां सर यह भी चल रहा है तो यह सब चीजें आई डांट तिंग इस तर राइ पता है यह नहीं कि आपकी फीस मिली है और वो इंसान कॉंटेट कर रहा है तो मेनेजमेंट टीम ही पता नहीं कौन सी टीम है कहां से आई है यह सब काम तो डिस्क्रीट वाला है आप टीम रखेंगे तो बातें फैल जाएंगी आपकी सभी बात है हम लोग तो खुद बात कर काम में हमें फॉलो करता है उसके लिए सिरफ पांच हजार रुपे फीस है और उसमें सारा कुछ हम बताएंगे उसको कुछ भी बोलने की जरुत नहीं है अच्छा आने की जरुत ही नहीं है जी आज काल तो सारा वाटस अप के तुरू डिटेल भेज देते हैं अगर कोई मि तीस कम से कम 31,000 है उसके लिए तीन महिने की बुकिंग हो चुकी है और यूके में चल रहा है तो मेरा कहने का मतलब है कि आप जो भी कुछ करें सोच समझ के करें आप किसको कॉंटर्ट कर रहें कितने पैसे दे रहें किसी को भी पैसे देने के पहले थोड़ा सोच लो सही ब मज़ा है आप से बात करके उमीद है ओडियन्स को भी बहुत ज्यादा मज़ा होगा और अगर आपको सर को रीच आउट करना है तो सारे कॉंटाक्ट डीटेल्स हम डिस्क्रिप्शन में डाल रहें जैसा कि सर ने बताया इंस्टाग्राम पे अगर आप इन्हें फॉलो करना चाहते हैं तो स्क्रीन पर इन्स्टाग्राम फ्लैश वरता डिस्क्रिप्शन में भी लिंक है आप जाकर रीच आउट कर सकते हैं अगर आपको लगता है सर आपकी प्रॉब्लम को सॉल्फ कर सकते हैं तो और हम मिलेंगे ऐसी एक और मैज़ार एपिसोड के साथ तिल देन अ अबना ध्यान रखिए जाने से बहले एक आपको नव ग्रह का मंत्र बता के जा रहा हूं जो कि कोई भी कर सकता है जिसको हरोस्कोप देखना नहीं आता है या उसको अपनी डेटो बर्त टाइम बर्त के बारे में पता नहीं है मंत्र है ब्रंभा मुरारी त्रिपुरांत कारी भानो ससी भूमी सुतो बुधस्य गुरुष्च सुक्रह सनी राहु केतु सर्वे ग्रहा सांती करा भवंतु हर हर महादेव तो इस मंत्र से सारे ग्रहे शान तो लेकिन अगर आप इस स्पैसिफिक होरोस्कोप दिखा के उसका ही लाज करें वो ज्यादा इफेक्टिव है ओसम सर थैंक यू सो मुच सर थैंक यू सर आप लोगों का बहुत थैंक यू है कि आपने बुलाया है और आप लोगों को मिलके कि आप से बार में थेक्टिव है और आप से बार में थेक्टिव है और आप